सिंगल यूज प्रतिबंधित पॉली थिन को बेच रहे दुकान दारों पर नगर निगाम की टीम ने कारवाई करते हुए जुर्माने की राशी वसुल की साती भविश्य में प्रतिबंधित पॉली थिन का उपयोग करते पाई जाने पर कड़ी कारवाई की चेतावनी दी प्रतिबंधित पॉलीथीन के रिए गलास पाए जाने पर जुर्माने की कारवाई करते हुए अलग-अलग दुकानदारों से 7300 रुपए वसूला गया साथ ही प्रतिबंधित समानों को जब्त किया गया बाराल प्रतिबंधित पॉलिथिन को जब्त करने को लेकर नगर निगम का अभियान जारी है बाजूद इसके प्रतिबंधित समानों को बेच रहे दुकानदारों के होसले भी बुलंद है Grand Asian News के लिए संजय दुबे